आपकी भरपूर तालियों में मोहब्बत के साथ बुलाना चाहूंगा omer shahzad। उमर भाई एक दफा एक बीच से लोगों ने, लोगों की ख्वाहिश थी कि जब आप आए तो वो डायरेक्ट एक दफा आपको देख सकें।
हाँ,
क्या
thank you, thank you, thank you so much, thank you. हाँ ऐसे ये
ओ, ये बच्चे बड़े तेज है, ये बड़े तेज बच्चे हैं, ये मेरे कंट्रोल में भी नहीं है। उमर भाई ये मोहब्बत, ये प्यार, ये कैसा, how does this make you feel?
अच्छा, Wonderful, you guys made my day. Karachi से मैं आया हूँ यहाँ पर, लेकिन जो भी थकन थी, जो नींद थी, वो सब आप लोगों ने उड़ा दी। So thank you so much, thank you so much for all the love, thank you.
अरे यार क्या बात है, एडे भी चंगे नहीं। <laughs> नहीं बाकी बहुत अच्छे।
<laughs> वाह
सफर कैसा रहा? जहाज में कोई ऐसा इंसान साथ बैठा हो जिसने आपका सफर बड़ा इंटरेस्टिंग बना दिया हो?
यार, जहाज़ का सफ़र यही होता है। मैं आ, बस कोशिश करता हूँ कि मैं सो जाऊँ और सो कर ही वो टाइम निकल जाए, तो ज़्यादातर यही होता है। और जब
आज कोई इंटरेस्टिंग वाकया नहीं हुआ?
कोई ऐसा इंटरेस्टिंग वाक़या नहीं, बिल्कुल फ्रंट पे ही था मैं, और फ्रंट पर ही <laughs>
कौन बैठा था साथ? क्या पायलट आप थे? नहीं, उनका फ्रंट पे बैठा या पायलट के भी आगे बैठे हुए थे?
नहीं, फ्रंट पे बिल्कुल पहले <laughs> पहली रो में था यार। और बस क्योंकि थका हुआ बहुत था, because continuously consecutive shoots पे था, तो बड़ा टाइम निकालना बहुत मुश्किल था। तो आज का दिन बस निकाला आप सबके लिए, आपके लिए।
माशाल्लाह, ये आपकी मोहब्बत है।
तो
और ये जो आपने मफलर पहन लिया है, मोहब्बतें के शाहरुख खान लग रहे हैं आप।
अच्छा, <laughs> thank you,
क्या बात, तालियां। Umar भाई एक दफ़ा फिर से thank you so much, आप आए।
thank you, thank you.
और मैं ही नहीं बल्कि जो मेरी आज ऑडियंस है ये भी बहुत एक्साइटेड थे आपके साथ बातें करने के लिए। तो अगर आपकी इजाज़त हो तो शो शुरू करते हैं और तशरीफ़ रखें, हद कर दी का सफ़र आगे लेकर चलते।
या बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। Thank you so much.
उमर भाई, उमर भाई आपकी ज़िंदगी का एक सफ़र रहा, एक्टिंग की आपने, मॉडलिंग की आपने, सिंगिंग भी की, लेकिन मैं बात शुरू से शुरू करना चाहूँगा।
हम्म,
आपका पहला प्यार जो था वो आपके टीचर से आपको हुआ था?
टीचर मुझे पसंद थी, एक इंग्लिश की टीचर, लेकिन प्यार नहीं। <laughs>
मैंने कहा, मैंने कहा जब शो शुरू करना है तो फिर शुरू से ही करते हैं, ठीक है?
हाँ करें करें, प्यार की बात करें, मोहब्बत की बात करें।
तो वो क्या बात बनी नहीं बनी, सुना आपने उनको बताया भी?
आ, बिल्कुल बताया भी था, और उनको बताया, और डांट भी पड़ी थी, और स्केल भी पड़े थे, और ये भी कह दिया था कि घर से पेरेंट्स को बुलाएं। लेकिन लेकिन फिर मैं स्पेशली गया मैडम के पास। असल में वो दोस्तों में आपस में होता है ना कि हम बता दिया करते हैं कि यार ये मतलब पसंद है या फिर क्रश हैं या जो भी हैं, तो उन तक वो दोस्त ही पहुंचा देते हैं बात। तो जब मिस को पता चल गया था तो फिर सही वाली क्लास भी हुई थी। लेकिन फिर वो
मिस ने आके ये नहीं कहा इतनी देर क्यों कर दी बताने?
<laughs> मिस ने कहा बेटा अभी तुम पढ़ लो पहले, सही है, तुम्हें तो मैं देखूंगी।
उन्होंने कहा प्यार मोहब्बत धोखा है, पढ़ ले बेटा यही मौका है।
हाँ यही मौका है। <laughs>
सही बात है।
तो बस स्कूल का बड़ा अच्छा एक अच्छा बड़ी मेमोरीज होती हैं और ऑब्वियसली एक क्रश जो भी होता है वो स्कूल के टाइम से ही स्टार्ट होता है। तो I think yes my English teacher was my crush.
English teacher, अल्लाह ताला ओ ऐसे कर रही जैसे आप थी इंग्लिश की टीचर। आपको उन पे क्रश है? ओके वेरी गुड, ठीक है जी। मैंने कहा हंसी मजाक चलता रहेगा, अब शो को थोड़ा आगे लेकर चलते हैं। माशाल्लाह, tall dark handsome perfect body great acting skills, इस सब के बावजूद भी क्या आपको अपने एक्टिंग की जर्नी में स्ट्रगल करना पड़ा?
बिल्कुल करना पड़ा। आ, बिल्कुल मैंने जब मॉडलिंग भी स्टार्ट की थी, मॉडलिंग का मेरा मैंने बहुत ज़्यादा काम करने के बाद मुझे ऐसा लगा था कि मतलब मैं एक्टिंग में फ़ौरन से आने के बाद मुझे ब्रेक मिल जाएगा, जो कि ऐसा नहीं हुआ। I started with a very small role, very small character, जो कि एक टेलीफिल्म में था। तो वहाँ से करते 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 फिर ड्रामास किए, उसके बाद फिर फिर मूवी की। तो इस तरीके से आ, मतलब मुझे बिल्कुल स्क्रैच से अपना एक्टिंग करियर भी वैसे ही स्टार्ट करना पड़ा जैसे मैंने मॉडलिंग का किया था।
और आपने क्या पर्सनली डिफरेंस फील किया मॉडलिंग इंडस्ट्री में और एक्टिंग इंडस्ट्री में in terms of working environment?
यार बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। एक्टिंग इज़ मैं कहता हूँ बिल्कुल अलग एक प्लानट है और I always wanted to be an actor. Modelling का मैंने सोचा भी नहीं था, आ, लेकिन मुझे अपने फैशन वीक से पहला ब्रेक मिल गया था। उसके बाद फिर फिर मैंने मॉडलिंग स्टार्ट ही कर दी। एक अलग चार्म है, सही है, अच्छा लगता है, it feels good. आप अलग अलग हर तरह के कपड़े पहनते हैं। मतलब मैंने इतनी शेरवानियाँ रैंप पे पहन ली थी, इतने शूट्स मैंने उसके कर लिए थे कि मेरे दोस्तों ने कहना शुरू कर दिया था कि अब तेरी कोई शूट की पिक्चर, तू अपनी असल पिक्चर भी डालेगा तो हम कहेंगे शूट की ही है, कि मतलब तू दूल्हा इतना बन चुका है और इतनी हर तरह की दुल्हन के साथ आ चुका है कि हमें तो
Shoot किया है, क्या बात है, लुकिंग लाइक अ वाओ।
तो
तो मुझे ये बताएं, आपका एक ड्रामा ड्रामा था वो पागल सी, वो पागल सी था ना, कभी रियल लाइफ में कोई ऐसी पागल मिली है जिससे भागना मुश्किल हो गया हो?
हम्म बिल्कुल था, जिससे भागना मुश्किल हो गया हो।
हाँ
मिली है यार।
मिली है तो किस तरह? ये बच्चे आज सीखने आए हैं, how did you deal with it?
अच्छा ये ये ना सिखाओ इन्हें <laughs> इन्हें ये ना सिखाओ, भागना ना सिखाओ।
नताशा जी आई थी हमारे शो पे, उन्होंने कहा कि मेरे बाद तमाशा का विनर उमर को होना चाहिए था।
हम्म
तो आपको क्या लगता है ऐसा क्यों कहा उन्होंने?
यार ये खाली नताशा नहीं कह रही थी, ये सभी कह रहे थे, सब क्या है, है ऐसा आंसर इसे है। आ, मुझे पर्सनली मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था और आ, मैंने उस शो के बाद जब मैं निकला हूँ तो मुझे बीच में थोड़ा सा आइडिया हो रहा होता था, कुछ वीडियोस वगैरह हमसे शेयर की तो जो फीडबैक मिल रहा था, जिस तरह लोग पसंद कर रहे थे, और मैंने कुछ मैंने खेला नहीं, basically I was my self. मैं वैसा जैसे मैं रियल लाइफ में हूँ मैं वैसा ही था। कोई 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 पॉलिटिक्स, कोई सियासत में था ही नहीं उसमें।
आपने कोई शेड पुट अप नहीं किया?
और तो वैसे ही मैंने लेके चले अपने पूरी पचास दिन की जर्नी। उसके बाद लोगों ने बहुत पसंद किया, लोगों ने कहा कि हम आपको ड्रामे के कैरेक्टर से जानते थे, हमने असल में omer shahzad को जब देखा है तमाशा में तो हम आपके बहुत बड़े फ़ैन बन गए। और उस चीज़ को मेरे ख़्याल से लोगों को बड़ा अफसोस भी हुआ। लोगों ने कहा कि यार आप ही हमारे विनर थे, तो मैंने कहा बस आपने कह दिया तो मैं वाकई आप लोगों का ये this is actually this is my winning, कि यही मेरी जीत है कि आप लोगों ने जिता दिया इस तरीके से, इस प्यार से, इस मोहब्बत से।
यही मेरी जीत है।
तो मैं तो कहता हूँ कि
बीच में कभी कोई ऐसा मोमेंट था तमाशा घर में जब आपने कहा कि यार उन मैनू कढो यार है कितने फंस गया मैं?
यार वो शुरू शुरू का टाइम था, because वो इतना ज़्यादा फिज़िकली मेंटली ड्रेन्ड था कि वो शुरू के टाइम पे तो दो तीन दिन के बाद मुझे लगता था, मैंने कहा यार मैं मैं बस क्या करूँ, मैं बाहर निकलना है, पर आप निकल नहीं सकते थे। वो गेम का फॉर्मेट ऐसा था, चीज़ें ऐसी थी। और आ, मुझे ऐसा लगता है कि इतना ज़्यादा, इतने ज़्यादा पेशेंस, इतने ज़्यादा एक सब्र का इम्तिहान जितना मुझे इस पूरे पचास दिन में इस इस शो में मैंने मैंने सीखा है।
सीखा आपने।
बहुत सीखा तो बहुत कुछ है, लेकिन इस चीज़ का भी कि आप में कितने पेशेंस हैं, कितना सब्र है, वो उसका भी बड़ा एक आइडिया हुआ।
उसके बाद आपने कभी सोचा कि फ्यूचर में सियासत में कदम रखा जा सकता है?
यार मैं तो घर की सियासत का हिस्सा नहीं था, मैं बाहर की <laughs> सियासत में आप कहाँ डाल रहे हो मुझे।
क्या लाइन है यार, क्या लाइन है। जब मैं घर की सियासत का हिस्सा नहीं था तो मैं बाहर कैसे सियासत कर लेता। क्या बात। अली जफर आपका नंबर ढूंढ रहे थे, यशराज वाले आपके पीछे थे, आप कहाँ छुपे हुए थे? ये भी एक दफा हुआ।
बिल्कुल हुआ।
तो क्या आप इग्नोर कर रहे थे?
यार मुझे तो पता ही किसी एक डिज़ाइनर, मेरे एक, एक दोस्त थे रिजवान, रिजवानुल्लाह, उनका मुझे मैसेज आया कि यार Ali Zafar just put up a status on Facebook and he is asking for your number.
समझे बात को, सुने। Ali Zafar Facebook पे इनका नंबर ढूंढ रहे थे, देखो स्टेटस लगा के।
तो वो मैंने कहा अच्छा, तो बोल रहे हैं तुम बस वेट करो, there is something coming up और कुछ है ऐसा। तो मैंने नंबर तुम्हारा खैर उनको दे दिया, सही है। उसके कुछ टाइम के बाद I got a call, मुझे फ़ोन आया, तो मैंने देखा, मैंने कहा कहाँ का नंबर है, मैंने कॉल रिसीव की तो वो डायरेक्ट यशराज प्रोडक्शन से कॉल थी।
यशराज वाले इनका नंबर ढूंढ रहे थे और ये अपना ही बिजी, ये अपना ही कहीं पे रिलैक्स, कोई लिफ्ट नहीं, कुछ कुछ आप होएगा परा कराओ, इन्हों पता ही नहीं। क्या बात है।
अच्छा, इसके पीछे भी एक बेसिकली वो
पता चले अली जफर ने फोन उठा के कहा पहला मैनू ਵੀਹ ਦਾ ਲੋਡ ਕਰਾ, फिर मैं कॉल करदा, फिर गल करते हैं। अच्छा, फिर आगे से यशराज,
यार वो उनकी, हाँ बिल्कुल, एक लड़की थी, मुझे उसका नाम भी याद है, शलीन नाम था, शलीन, हाँ <laughs> नहीं नहीं, she was like कि यार वो there is a movie and our casting director Shanu Sharma wants to have word with you.
शलीन, मैं नहीं जाता। अच्छा
और इस तरीके से उन्होंने एक वीडियो कॉल मेरी एक सेटअप की, टाइम सेट किया, उस पर फिर हमारी बातचीत हुई, तो उन्होंने फ़िल्म के बारे में बताया, मूवी के बारे में बताया।
ठीक है,
असल में मेरा वो एक एक ड्रामा था जो कि उनके ज़ी ज़िंदगी वहाँ पे एक चैनल पे चला था, तो वहाँ पे they saw me, they googled me and they are very professional.
बिल्कुल ठीक है,
उन्होंने सारा कुछ डेटा वगैरह निकाला, तो उन्होंने पहले बात ही स्टार्ट यहाँ से की कि Umar the model from Pakistan is it? मैंने बोला यस I am Umar. तो फिर उस फिल्म के बारे में, और उसके तकरीबन कुछ मैं हफ्ते के बाद मैं उम्रे पे जा रहा था, तो मैंने उनसे सिर्फ यही, मैं I was in touch with with her for like three four days. मुझे पूरी स्क्रिप्ट बता दी थी, सब कुछ बता दिया था। और मैंने ये नहीं कहा था कि मैं उम्र पे, मैं मैंने कहा था मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, but I will keep in touch with you और आप मुझे सारी चीज़ें बता दीजिएगा, डिटेल्स बता दीजिएगा। फिर मैं वहाँ चला गया। फिर अब्बू ने भी कहा कि बस अब अल्लाह मालिक है, जो भी होगा देखा जाएगा, लेकिन एटलीस्ट तुम तुम्हारा काम नज़र आ रहा है, तुम्हें वहाँ से कॉल आ गई तो अब आगे चीज़ें वगैरह आसानी होंगी, अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, मिलेंगी।
बिल्कुल।
तो वो that's how it happened. उसके बाद भी मुझे तीन चार दफ़ा अप्रोच किया गया, लेकिन वो हालात जिस तरीके से ऊपर नीचे हो रहे हैं तो आपको पता है कि वहाँ पर अब फिर थ्रेट्स और ये सारी चीज़ें बड़ी, it's it's very difficult.
हालात और जज्बात तो आपको पता है। यार एक काम करें ना, सब छोड़े, आप गाना तो पहले सुनाए।